Hello guys, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम देखेंगे कि rica वैक्स से किस तरीके से हाफ लेग वैक्स करते हैं। तो सबसे पहले आपको तो स्टेप्स पता ही है, लेकिन मैं आपके साथ फिर से ये स्टेप्स दोहरा रही हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको वैक्स को गर्म करना है, फिर उसके बाद आप लेग के ऊपर पाउडर को अप्लाई करेंगे अच्छे से। आपको एक छोटा छोटा पैच को कवर कर लेना है, उसके लिए आप वैक्स लगाएंगे, एक छोटा पैच हम कवर करेंगे। और हमेशा याद रखिएगा, जब भी हम हाफ लेग waxing स्टार्ट करेंगे उससे पहले हमें थोड़ा सा ऊपर से, यानी कि नी के ऊपर से हम waxing को स्टार्ट करेंगे। अब हम वैक्स स्ट्रिप्स की मदद से इसको रिमूव करेंगे। और भी बहुत सारे waxing से रिलेटेड मेरे चैनल पे वीडियो अपलोडेड है। अगर अगर आप घर बैठे parlour सीखना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और साथ ही में bell icon प्रेस करना मत भूलना, ताकि मेरी सारी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगी। तो आपको तो waxing लगाने का तरीका तो पता ही चल गया, आपको छोटे छोटे पैच कवर करने हैं, बस आपको हेयर डायरेक्शन के हिसाब से वैक्स को अप्लाई करना है और रिमूव करते वक्त हम उसको अपोजिट साइड से पुल करेंगे। यहाँ से आपको फुल हेयर दिख रहे होंगे कि किस तरीके से इनकी हेयर्स की ग्रोथ है। अब हम हेयर डायरेक्शन से हिसाब से पैचुला को घुमाएंगे। जल्दी जल्दी से हम एक छोटा सा पैच कवर कर लेंगे। पहले तो आप छोटा छोटा ही पैच कवर कर लीजिएगा, क्योंकि फर्स्ट टाइम आपको ज़्यादा पैचुला को घुमाना नहीं आएगा फास्टली। तो अब हम वैक्स स्ट्रिप को रखेंगे, एक या दो बार हाथ को घुमाएंगे, फिर उसको अपोजिट साइड से पुल करेंगे। हमेशा याद रखिएगा, अगर आपने ऊपर से नीचे की तरफ वैक्स को अप्लाई किया है तो हम पुल करते वक्त वैक्स स्ट्रिप को नीचे की तरफ रखेंगे, फिर उसको ऊपर की तरफ से पुल करेंगे। यानी कि हमें हर बार वैक्स को लगाने की डायरेक्शन से नहीं बल्कि उसकी अपोजिट डायरेक्शन से पुल करना है। ये तरीका आपको याद रखने की ज़रूरत है, क्योंकि waxing करने के लिए ये बहुत ही छोटी छोटी टिप्स मायने रखती है, तब जाके आप पूरी तरीके से waxing सीख पाओगे। जब तक मेरी waxing कंप्लीट होती है सेकेंड लेग की, तब तक मैं आपके साथ एक बात शेयर करना चाहती हूँ। मैंने थर्टी डेज़ का चैलेंज स्टार्ट कर दिया है beginners के लिए। तो मेरे चैनल पे थ्रेडिंग से लेके massage tips, basics hair styles और भी बहुत सारे theory part with one example और द मल्टीपल एग्जाम्पल के साथ मैं आपके लिए वीडियो बना रही हूँ। तो जल्दी से मेरे चैनल पर जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि मेरी कोई भी वीडियोस आपके लिए मिस ना हो। मेरे हर वीडियोस के साथ अपडेटेड रहो, तब जाके आप सारी waxing के टिप्स और पार, सारा parlour का कोर्स आप घर बैठे सीख सकते हो। तो जल्दी से मेरे चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर दो। तो अब हम करेंगे पीछे से waxing. तो यहाँ पर भी यही तरीका है, आपको पाउडर को अप्लाई करना है अच्छे से स्किन के ऊपर। फिर उसके बाद हेयर डायरेक्शन के हिसाब से आपको वैक्स को अप्लाई करना है और अपोजिट साइड को वैक्स स्ट्रिप से उसको पुल कर देना है। यही तरीका waxing में है। यहाँ पे मेरी waxing हो चुकी है कंप्लीट। तो अब हम एक कपड़ा लेंगे, उसको हम वेट कर देंगे अच्छे से। फिर उसके बाद हमने जहाँ पे waxing की थी वहाँ का सारा एरिया हम ऑयल की मदद से उसको साफ कर लेंगे, क्योंकि rica वैक्स से अगर नॉर्मल वैक्स हम यूज़ करते हैं तब हम नॉर्मली वेट कपड़े से वो सारा चिपचिपापन दूर हो जाता है। लेकिन अगर हम rica वैक्स यूज़ करते हैं तब टाइम हमको ऑयल से ही वो निकलता है, उनकी चिपचिपाहट जो होती है rica वैक्स की, तो वो ऑयल से ही निकलती है। कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में बोल दो। Bye bye, take care.